हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकन को जरूर दबाईए और पाईए अपने वा अपने आज पास से जुड़ी खबरे व्यवप क्रांती पर एक तरफ जहां जूट की राजनीती बीजेपी कर रही है और उसको कांटर करने के लिए जिस तरह से कॉंग्रेस आगे आई है एक होती अच्छा मुकाबला होने जा रहा है और ये मुकाबला कॉंग्रेस वर्सिस बीजेपी रहेगा मुझे ऐसा लगता है और बीजेपी जिस जिस तरह से एक जूट के आडंबर के साथ ये चुनाव जीतना चाहती है, जिस तरह से 2004 हम उसने लड़ा, तो मुझे नहीं लगता कि कहीं कोई भी पार्टी आज कोंगरेस के सामने टिक पाएगा, हम पूरी 10 में से मैक्सिमुम सीटे हम जीतने जा रहे हैं और ये बड़े प्रचम ले रहेगा, जैसा मैं मामता हूँ. हम 10 की 10 सीटों को अपने कंजेट खड़े करेंगे और हमें जो पूरी अमीद है कि हम सारी सीटों को जीतेंगे. आम आदमी पार्टी का और आपकी जजबा का गठपन्दन हो गया है, क्या बहुत से देखते हो हरियाना के? हरियाना की राजनीती में बहुत बड़ा भूचाल आने वाला है, जहां विकास के मुद्दे पर जन्नाय जनता पार्टी और आम आदमी पार्टी दोनों ही विकास को तवज्जो देते हैं, दोनों ही 36 बरादरी को साथ लेकर चलते हैं, दोनों मिलकर हरियाना के अंदर नया विचार दाराएं एक साथ मिलकर खड़ी हुई है, मेरा मानना है सबसे पहले आप पार्टी और जन्नाय जन्ता पार्टी के सभी कारे करता हूं, पदाद कारियों और मद्दाताओं का सभी का मैं बदाई देता हूं, और सब के लिए शुबकामनाय देता हूं, और मैं मानता कि लोक सभा में अपना एक बहुत जबरदस्ती से अपना मजबूती से अपना काइम करेंगे काटों से बारी राहों में चप्पल साथ निवाएंगी जातिवाद की कीचड को जाड़ो से साब कराएंगे मैं आपके बात बता दूं कि अर्विंद केजरिवाल जी दिल्ली के चीप मुनेश्टर हैं उन्होंने दिल्ली में इतने विकास कारे कि और हमारे जो शांसद मौद्दे दुसंद चोटाला जी जिन्होंने हिसार में पूरे हिसार को वाइफाई से कनेक्ट किया कैमरे से कनेक् आपसे भी आपके मादम से सभी जनता से कि वह दुशन जैसे ही सांसद लेके आएं बहुत ओधन्यवाद होगा जनता का कि वह दुशन जैसे सवागे साल ही सांसद हमार बीच में लगों कितनी सीटे जीत है कि जैसे तीं सीटों पर आप लड़ रही है जी और साथ पर अरवंद केजिवाल जी की सरकार बहुत अच्छी चेव रहे हैं और हम वीदे कम इस गंठवन से अर्यान कंदर अपनी दस के दस सीब जीते हैं कि अ कि